हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? दोस्तों मैं विशाल आप सबका स्वागत करता हूं आप ये चैनल में। उम्मीद है आप लोगों को वीडियोस पसंद आ रही होंगी। पसंद आ रही हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें दोस्तों, ताकि आपको हमारे चैनल से नोटिफिकेशन मिल जाया करे जब भी हम कोई नई वीडियो बनाया करें। तो दोस्तों आज की जो वीडियो है बहुत amazing होने वाली है, इसे एंड तक देखिएगा, स्किप ज़रा सा भी नहीं करना। स्किप करेंगे काफ़ी कुछ मिस कर जाएंगे। ओके दोस्तों, तो एंड तक देखेंगे तो काफ़ी कुछ इन्फॉर्मेशन यहाँ से गेट करके जाएंगे। ओके दोस्तों, तो दोस्तों ये, अ, सबसे पहले अगर हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं है तो सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो पसंद आती है तो इसे लाइक कीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा कैसी लगी ये वीडियो। ओके दोस्तों, चलिए दोस्तों वीडियो करते हैं स्टार्ट। दोस्तों आपको, आप क्रोम यूज़ करते हैं, ओके दोस्तों, ब्राउज़र यूज़ करते हैं, तो दोस्तों वहाँ क्या होता है, आपको जैसे कोई भी आप किसी भी वेबसाइट पे हैं, ओके दोस्तों, कुछ भी चीज़ आप सर्च कर रहे हैं, अब वहाँ पे सर्च करते टाइम आपको किसी चीज़ का मतलब पता नहीं होता, तो आप क्या करते हैं, आप सीधा सा एक काम करते हैं जिसमें आप दूसरा टैब खोलते हैं क्रोम ब्राउज़र पे और उस चीज़ को कॉपी करके उसका मतलब फाइंड आउट करना स्टार्ट कर देते हैं। ओके दोस्तों, लेकिन दोस्तों मैं आपको बताऊं कि आप उस चीज़ का मतलब उसी टैब पर खोल सकते हैं। कैसे दोस्तों, मैं आपको बताऊंगा। अ, एक काम करते हैं, डायरेक्टली हम चलते हैं किसी भी, अ, एक काम करते हैं, सबसे पहले यहाँ पे कुछ, अ, सर्च कर लेते हैं, कोई भी वेबसाइट वगैरह सर्च कर लेते हैं, जैसे कि लव कॉट करके हम सर्च करते हैं। ओके दोस्तों, अब जैसे ही सर्च करेंगे दोस्तों यहाँ पे बहुत सारी वेबसाइट्स वगैरह आ जाती हैं। ओके दोस्तों, सबसे पहली वेबसाइट को अगर हम जैसे ही खोलेंगे यहाँ पे, ओके दोस्तों, जैसे ही खोलेंगे तो यहाँ पे इंग्लिश में सारी चीज़ें आ जाती हैं। अब दोस्तों बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे ऐसी हैं जिनका मतलब मे भी हो सकता है आपको पता ना हो। ओके दोस्तों, अगर आपको सर्च करना है तो आप क्या करते हैं, यहाँ से इसे कॉपी करेंगे और कॉपी करने के बाद दूसरे टैब में जाके इसके बारे में सर्च करेंगे। लेकिन दोस्तों इंस्टेड ऑफ डूइंग दिस आप कुछ और कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं मैं आपको बताता हूँ। दोस्तों आप क्या कर सकते हैं, यहीं पे जिस भी वर्ड को आपको सर्च करना है तो आप क्या कर सकते हैं, उस पर आपको होल्ड करके रखना है, अपनी फिंगर को या थंब को होल्ड करके रखना है। जैसे कि चलिए एक वर्ड ले लेते हैं यहाँ पे, डिकेड। ओके दोस्तों, डिकेड को ले लेते हैं। डिकेड का मतलब क्या होता है, जैसे कि हालांकि सबको पता है डिकेड का मतलब क्या होता है। ओके दोस्तों, लेकिन आप क्या करते हैं, आप इसे कॉपी करके दूसरे पेज में जाके सर्च करते हैं। लेकिन आप देख सकते हैं जैसे ही मैंने ये चीज़ कॉपी करी है, नीचे google का लोगो आया है और उसके बगल में डिकेड ओल्ड लिखा हुआ है। अब आप जैसे ही इसके थोड़ा सा स्क्रॉल अप करेंगे, यहाँ पे इसका मतलब इन्होंने दे दिया है डिटेल में। ये सेटिंग बहुत सारे लोगों को नहीं पता रहती है, लेकिन आप इजीली वहीं की वहीं उस चीज़ को थंब प्रेस करके ही आप इजीली उसका मतलब फाइंड आउट कर सकते हैं। ओके दोस्तों, जैसे ही डिकेड का मतलब दशक होता है, ओके दोस्तों, यानी कि दस वर्ष। ओके दोस्तों, तो इस तरीके से आप इस चीज़ को सर्च आउट कर सकते हैं। ओके दोस्तों, आपको दूसरे टैब पे जाने की ज़रूरत नहीं है। तो उम्मीद है दोस्तों समझ में आई होगी ये, अ, सेटिंग, ये वीडियो अच्छी लगी होगी। पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें दोस्तों। बहुत जल्द मिलेंगे हम आपको नेक्स्ट वीडियो में ऐसी ही amazing tips, tricks, वीडियोस और ऐप्स के साथ। तब तक के लिए बाय दोस्तों, बहुत जल्द मिलेंगे, तब तक के लिए बाय दोस्तों।